दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग एक famous modern Indian dramatist Mahesh Dattani का एक प्ले डिस्कस करेंगे, जिसका नाम है डांस लाइक अ मैन। ये प्ले अलग है, यूनिक है, कुछ अलग चीजें बताता है। चलिए शुरू करते हैं, मिलता हूं इस वीडियो के एंड में।
देखो दोस्तों, ये जो प्ले था ना Mahesh Dattani का डांस लाइक अ मैन, ये प्ले क्रिटिकली बहुत सक्सेसफुल था। तो आपको सिर्फ ये प्ले पढ़ने के साथ साथ आपको कुछ चीज़ें और जाननी पड़ेगी जो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। ये कहानी तीन जनरेशन्स की है। दो कैरेक्टर्स हैं, जयराज और रत्ना, जो डांस में अपना करियर बनाना चाहते हैं। डांस भी मॉडर्न डांस नहीं बल्कि क्लासिकल डांस, भरतनाट्यम होता है ना वो। दोनों रिश्ते से हस्बैंड वाइफ हैं। जयराज गुजराती है और रत्ना साउथ इंडियन फैमिली से बिलोंग करती है। दोनों ने शादी कैसे की? क्योंकि इतना दूर का फासला है, क्योंकि दोनों के लिए डांस सिर्फ एक शौक नहीं है, जिंदगी जीने का जरिया है। लेकिन प्रॉब्लम यहां पर यह है कि अमृतलाल, प्रॉब्लम क्या है यहां पर, अमृतलाल जो जयराज का बाप है, गुजराती है और कभी फ्रीडम फाइटर रहा था, उसको, उस आदमी को ये नाच गाना कुछ खास पसंद नहीं है अपने घर में। शुरू में उसके बेटे जयराज ने इसे शौक की तरह लिया। उसने सोचा शौक है, जवानी में होते हैं ऐसे बुखार, उतर जाते हैं। तब तो इसने कुछ नहीं कहा, लेकिन अभी इसका बेटा बोलता है कि इसे करियर बनाऊंगा, इसी में आगे बढ़ूंगा। अमृतलाल जिसने ये सोचा था कि ऐसे बुखार जवानी में जागते हैं हर किसी को, जो वक्त के साथ उतर भी जाते हैं, लेकिन जयराज का ये बुखार दिन ब दिन बढ़ता ही जा रहा था। जब अपनी वाइफ के साथ में क्लासिकल डांस की प्रैक्टिस करता था तो अमृतलाल के सीने में धक धक होती थी, उसे अच्छा नहीं लगता था। ऊपर से जयराज की अपनी बीवी रत्ना, उससे उसको फ्यूल मिलता था, मतलब एनर्जी मिलती थी कि तुम तो करते जाओ, बहुत अच्छा जा रहे हो। उसे लगता था कि ये भी तो कर रही है, इसे तो कोई कुछ नहीं बोलता। लेकिन अब उस बावले को कौन समझाए कि अगर वो एक औरत होता तो उसे भी उसका बाप कुछ नहीं बोलता था, अमृतलाल। लेकिन उसके बेटे को भरतनाट्यम करता देख उससे देखा नहीं जाता था। और सबसे बुरी बात तो ये लगी कि जयराज अपने गुरु की तरह, एक गुरु थी जो मतलब बाल बड़े थे जिसके, था तो आदमी लेकिन उसकी चाल जो थी वो औरतों की तरह थी, उसकी तरह बाल लंबे करने की जिद पकड़ कर बैठा है। उसे लगता है कि ऐसा करने से उसकी परफॉर्मेंस में सुधार होगा। अब अमृतलाल की सोच थोड़ी सी मुझे छोटी इसलिए लगी जब मैंने इस प्ले में पढ़ा कि वो बोलता है कि डांस जैसी चीज़ को प्रोस्टिट्यूट्स का काम मानता है वो।
एक ऐसी चीज़ जो मंदिर जैसे घरों को प्रोस्टिट्यूशन में बदल देती है, वैशालय में। पूरी तरह से वो आदमी भी गलत नहीं है। अगर इस बात को एक तरफ रख दें और अमृतलाल के नज़रिए से सोचने की कोशिश करें तो उसकी बात में एक लॉजिक नज़र आता है कि कहीं उसे लगता है कि उसके बेटे का ये जुनून उसे बर्बाद ना कर दे। कहीं ऐसा ना हो कि अमृतलाल की दुनिया से जाने के बाद में घर में डांस तो चलता रहे लेकिन खाने को दाना ना हो, खाने को दाने ना हो। फिर ये जो बीवी इसके साथ में लगी हुई है, जो आज इसके साथ में नाच रही है, वो भी इसकी इज्जत नहीं करेगी। और उससे भी बड़ी चिंता ये है कि ये सब चीज़ें औरतों के काम है। सही बात तो ये थी कि उस बाप को अपने बेटे का ऐसे औरतों की तरह कमर हिलाना बर्दाश्त नहीं हो रहा था। देखो, मैं यहाँ पर अपनी तरफ से कुछ भी नहीं बोल रहा हूँ, यहाँ जो प्ले है वही बात कर रहा हूँ। देखो, यहाँ पर ये जो रत्ना का कैरेक्टर है ये बड़ा इंटरेस्टिंग कैरेक्टर है और बहुत ज़रूरी भी है। ये डांस के लिए कुछ भी कर सकती है, सेल्फिश हो जाती है, कुछ दिखाई नहीं देता इसको, सिर्फ अपने लिए जीतती है। देखो, इस कैरेक्टर में एक नेगेटिव शेड छोड़ी है, लेकिन कंप्लीट नेगेटिव नहीं बनाया इसको। देखो, बाकी कैरेक्टर्स से ये चीज़ इसको अलग बनाती है कि ये सेल्फिश है। शायद जयराज से भी शादी इसने इसलिए की होगी क्योंकि इसको लगा कि ये आदमी डांस में इसको सपोर्ट करेगा, जो ये करता भी है। शादी के बाद में इसने रोका नहीं इसका डांस करना। लेकिन रत्ना का प्यार हमें जयराज के लिए कहीं पर भी नज़र नहीं आता प्ले में। वो बस एम्बिशियस है, उसने डांस में ही अपना करियर बनाना है। इवन इन्हीं एम्बिशंस में रत्ना चेन्नी अम्मा नाम की एक पचहत्तर साल की बूढ़ी औरत थी जो मैसूर डांस फॉर्म्स को सिखाती थी, उसके पास में जाती है। अब उस औरत का काम क्या था पहले? प्रोस्टिट्यूशन का, प्रोस्टिट्यूशन से जुड़ी हुई थी। उसके पास चोरी छुपे डांस सीखने जाती थी। वो एम्बिशंस में इतनी ज़्यादा अंधी हो गई थी कि मुझे इसी काम में आगे बढ़ना है। ऐसे ही एक दिन देखो, इसी बात के चलते अमृतलाल और जयराज के बीच में खटपट हो गई, झगड़ा हो गया। उसने तो बोल दिया कि भाई अब मेरे घर में ये नाच गाना नहीं होगा, तुम दोनों को अगर ये नाच गाना ही करना है तो जाओ मेरे घर से बाहर चले जाओ। अब जयराज की दीवानगी भी कम नहीं थी, वो रत्ना को लेकर घर छोड़कर चल दिया कि ठीक है, अगर आप यही चाहते हैं तो ठीक है। दोनों हस्बैंड वाइफ रत्ना के एक अंकल के घर चले जाते हैं। वहां इन लोगों को 48 घंटे भी नहीं हुए थे रहते हुए कि इन दोनों को अंदाजा हो गया कि अंकल की नज़रें रत्ना को लेकर ठीक नहीं है। वो दोनों वापस अपने बाप के घर लौट आए, लेकिन अमृतलाल ने घर में वापस घुसाने के साथ ही एक शर्त रख दी, अपनी बहू रत्ना के साथ में एक शर्त रख दी कि अगर तुम्हें डांस करना है तुम करते रहो, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं तुम्हें अलाउ कर सकता हूँ, लेकिन जयराज का करियर तुम्हें इस डांस के अंदर ख़त्म करना होगा। क्योंकि अमृतलाल से खुद से तो नहीं हो रहा था ये। उसने कहा रत्ना से कि मैं एक शर्त रख रहा हूँ तुम्हारे सामने कि तुम्हें जयराज का करियर ख़त्म करना होगा, डिस्ट्रॉय करना होगा। अब दोस्तों यहाँ पर कहानी के इस पॉइंट पर रत्ना का हमें सेल्फिश नेचर साफ देखने को मिलता है कि वो मान जाती है। उसे लगा कि अगर सक्सेसफुल होने का यही रास्ता है तो यही सही। वो पूरी कोशिश करती है कि आगे किसी भी परफॉर्मेंस में जयराज को कोई इंपॉर्टेंट रोल ना मिले। वो जयराज को ऐसे ही ट्रीट करती है जैसे वो एक साइड आर्टिस्ट हो। जयराज का करियर धीरे धीरे डाउनफॉल की तरफ जाने लगता है, बर्बाद होने लगता है। अगर किसी बाहर के इंसान ने जयराज के साथ में धोखा किया होता, धोखा मिलता तो वो समझ जाता, लेकिन यहाँ उसकी खुद की बीवी थी, उस पर वो कैसे शक करे। शुरू में जयराज को डांस की दुनिया में धकेलने वाली भी रत्ना ही थी। वो ये बात अच्छे से जानती थी कि जयराज इतना टैलेंटेड नहीं है कि वो सक्सेस के शिखर पर पहुंच सके, लेकिन जब मतलब उसको जब सपोर्ट चाहिए था तो वो इसको एनकरेज करती थी, लेकिन अब जब उसे लगा कि वो उसकी सक्सेस के आड़े आएगा तो उसने इसको ऐसे निकाल के बाहर फेंका जैसे दूध में से मक्खी, कबाब में से हड्डी। आपको ऐसा लगेगा कि इन सब चीज़ों का रत्ना को काफ़ी बेनिफिट मिला होगा, लेकिन दोस्तों आपको ये जानकर हैरानी होगी कि रत्ना को इस बात का कोई ख़ास बेनिफिट मिला नहीं, क्योंकि वो खुद भी सक्सेसफुल डांसर बन नहीं पाई थी आने वाली ज़िंदगी में। इस डांस के जुनून में वो इतनी दीवानी हो गई थी कि एक बच्चा भी हुआ था शंकर, इस बीच में इनका एक बच्चा भी हुआ था शंकर, उसे रत्ना ने एक आया के हाथों सौंप दिया और वो आया उस बच्चे शंकर को अफीम का डोज देती थी शांत करवाने के लिए, और इसी ओवरडोज के चलते वो बच्चा मर गया। हालांकि इस बात की जिम्मेदार कहीं ना कहीं रत्ना की लापरवाही थी, लेकिन किसी ने भी उसके मत्थे ये नहीं मढ़ा कि तुम, तुम जिम्मेदार थी शंकर की मौत की। बाद में इनकी एक बेटी भी हुई थी लता, जिस पर रत्ना ने अपना टाइम इन्वेस्ट किया। मतलब लता बचपन से अपने माँ बाप को प्रैक्टिस करते देखती आई थी। रत्ना ने सोच लिया था कि इस लड़की को वो लाइफ में वो बनाएगी जो वो खुद नहीं बन पाई। देखो, ऐसा होता है कि माँ बाप बच्चों में अपनी झलक देखते हैं कि उनकी जवानी फिर से लौट आई है। शुरू से वो अपनी बेटी लता को इस तरह से ढालना शुरू कर देती है कि क्लासिकल डांस को ही वो अपना पैशन बनाए। लता बेचारी अपनी माँ के इस जाल में फंसती गई, समझ नहीं आया उसको, और अपनी माँ के लिए बस एक ऑब्जेक्ट बनकर रह जाती है।
सारे कॉन्टैक्ट्स का फ़ायदा उठाकर वो लेडी इस लड़की को ऐसे तैयार करती है कि बस इसको तो सक्सेस के शिखर पर मतलब सक्सेस दिलवानी है। अब ये कहानी एंड पर आ जाती है। इस बीच लता को विश्वास नाम की एक लड़के से अफेक्शन हो जाता है, प्यार हो जाता है। लेकिन रत्ना उस लड़के के सामने पहले ही तय करवा लेती है, उस लड़के से पहले ही तय करवा लेती है कि शादी के बाद में मेरी बेटी का डांस तुम नहीं छुड़वाओगे। तो मैं इस बात को आगे बढ़ाऊं, नहीं तो फिर रहने दो। जो बात तय होती है, लेकिन इसका एकदम उल्टा होता है दोस्तों। रत्ना की जब डेथ हो जाती है, उसके बाद में लता अपने डांस के करियर को छोड़कर अपनी फैमिली को चुनती है। खास बात यह थी कि जयराज इस चीज़ को अच्छे तरीके से लेता है कि लता ने अपनी माँ की तरह सेल्फिश होकर मतलब लता अपनी माँ की तरह सेल्फिश पैदा नहीं हुई थी, उसने अपनी फैमिली को चुना था अपने करियर के आगे। और यहीं पर यह कहानी ख़त्म होती है। देखो दोस्तों, यहाँ पर हमने रत्ना का कैरेक्टर देख लिया इस कहानी में, लेकिन जयराज का कैरेक्टर भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बहुत अच्छे तरीके से बनाया Mahesh Dattani ने यहाँ पर। ये एक ऐसा आदमी है जिसने अपने करियर को पकड़ने से पहले बिल्कुल नहीं सोचा कि ये जो क्लासिकल डांस का करियर है सिर्फ़ फीमेल्स के लिए सूटेबल है। उसे तो बस मज़ा आता था। और ना ही उसने शादी के बाद में अपनी वाइफ को रोका कि मैं करूँगा, तुम घर संभालो। उसने कहा, तुम भी करो साथ में। अपने डांस टीचर की तरह बाल बढ़ाने में उसे कोई प्रॉब्लम फील नहीं हुई, क्योंकि वो टीचर को रिस्पेक्ट देना चाहता था। उसके बाप की तरह नहीं, टीचर की बेइज्जती करने लग जाए। इवन प्ले में एक बार तो रत्ना ने उसकी मर्दानगी पर सवाल भी उठाया था, बेइज्जत किया था। उस बात को भी उसने बिल्कुल सीरियसली नहीं लिया। साथ ही साथ एक इंटरेस्टिंग बात यह थी कि इस आदमी ने कभी भी रत्ना को अपने पहले बेटे शंकर की मौत का जिम्मेदार नहीं बताया, जबकि वो मरा इसी की लापरवाही से था। वो आया, इसको अफीम के डोज दे रही थी शंकर को, लेकिन इसने कभी भी उसके मत्थे नहीं मड़ा कि तुमने मेरे बेटे को मार दिया। लेकिन ये ज़रूर मानने लगी थी कि ये मेरे करियर के आड़े आ रहा है, इसलिए इसने इसको साइडलाइन कर दिया। उम्मीद करता हूँ ये कहानी आपको अच्छे से समझ में आई होगी। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।
अब जब आपने ये वीडियो खत्म कर लिया तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये प्ले समझ में आया होगा। फ़िलहाल आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।